कि हैं एक नई वीडियो के साथ और विडियो का थमने रों टैटल देख्के आप समझे होंगे कि वीडियो में क्या होने आला है कि आप सभी का स्वागत है जी वाजया ब्लॉक्स में करना मैंने के आप य यरी सान्ट फालिटिक करने के लिए मैंने मगा है मइक उसी के अनबाकसिंग करने कि विजनगे कैसे उसको काने करना ञांगा और क्या शीज़ींग सै और सपाथे चेक करेंगे सब्सक्राइब कंवाय विजह करते हैं यह हो तो माइक्रोफॉन figur वायलस माइक तो जब सुरू करते हैं इसके इंबख्सि करेंगे इंब्ख्सिंग ए yht किस का मॉडल है वायलस microphone और कुछ ऐसा है साथ इसमें ये माइक रिसीवर के दो चीज है और अंदर चल के देखते हैं इसके अंदर और क्या है क्या क्या है पीचेश में लिखा है plug and play plug and play तो नहीं होगा कुछ नहीं कुछ सटिंग करना ही पड़ेगी 20 मेंटर की रेंच वाइड़ी कंपटेबल हाइली सेंस्टिव और क्लियर साउंड का कुछ है पिर रेशियो और प्राइज लिखा है वन नाइन नाइन जीरू बट वन नाइन जीरू को नहीं है यह मुझे मिला है 494 रुख का ओन नाइन से इसके अंदर क्या है और कैसा है तो यह है इसके अंदर का तो इसके अंदर में मिलता है एक के रिसीवर एक माइक और अंदर तीसरा कंटेंट क्या है वो देखते हैं यह इसमें इसका चार्जर लेंट काफी बड़ी नहीं है ठीकी है और यह माइक यह अपना कॉलर पर लगा सकते हैं अब से बटन टाइप का लग रहा है लेकिन बटन है नहीं है बस आची शोपीस टाइप का है पिर यह अपना रिसीवर इसमें बटन दिखे रहा बट बटन नहीं है अब शायनिंग है और यह है एक और चोथा कंटेंट जो है इसमें आइफ़न के साथ कनेक्ट करने के लिए अब इसको हमको यह कौन कनेक्क करना होगा अगर आपको आइफ़न के साथ करना होसाइब आप आइफ़न यूजर रेजिए भिजिए पिर उसमा का यूजर गाईड ये जो इसमें देखके आप कनेक कर सकते थे आप अब जेकर ही कर सकते हैं तो अब हम सकनेक करें अपने मोवाइल से वान से Connect करने के बाद चेक करेंगे इसका क्योंसे Connect करने के लिए आपको यह Haun करना है Start बटन जो के माय्क मैं है, इस कौन करने के बाद पीछे बरेड एं घ्रेंलाइट बिलिंक होँगी फिर उसके बाद हमें करना है अपना फोन का सेटिंग में जाके OTG सिस्टम आल तो हम अलोड़ी सेटिंग में हैं तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे OTG यह देख रहाँ OTG कनेक्शन OTG कनेक्शन यहाँ पर है और यह हमको करना है on फिर हमको कनेक करना है अपना receiver यहाँ पर है आप देख रहेंगे रेड लाइट यहां पर जलगी है रेसीवर में यहाँ तो यह लाइट आने के बाद और यहाँ देखिए ग्रीन लाइट जलगी है इसका मतलब आपका माइक कनेक्श हो चुका है तो यह ऐसे करने इसकी setting गोटी जिए ओन करके अभी हमारा माइक है वो हमारा माइक अभी हमारे से फोन से connected है तो अभी हम माइक से recording कर सकते हैं तो अगर आपका phone directly connect होने के बात भी माइक अगर काम नहीं कर रहा है तो मतलब फॉन कनेक्टर दिखाएगा आपका बट माइक काम नहीं करेगा तो ऐसी सिच्वेशन में क्या गरना है ऐसी सिच्वेशन में आपको डाउड करना है एक एप प्ले स्टोर से यह एप है HD camera 2023 के वाली है तो आपको जाने प्ले स्टोर पर एक टाइप के लिए HD camera मैंने अड़ी टाइप किया हुआ यहां पर है और यह है एप इंस्टॉल वाली है यह वाली है पहले इंस्टॉल करके रख्खिया एक्शली सेम चीजी में साथ भी हुए थी यहां पर क्योंक कई phone के साथ यह directly connect हो रहा है कहीं पर हमको एक app की दुरू करना है मैंने भी इसी app की दुरू करना है कैसे connect करना है वह मैं आपको बता रहता हूं इसमिया तो आपको क्लिक करना है यहां पर Settings को जाके नीचे आएगा microphone option है यहां पर आपको दिखाएगा दो आप्शन इंप डि यहे कि आपको Bluetooth अप्टल नहीं रहना है जस्ट उनली अपको दो प्रण ब्लूटू पे इसको रखना है इसी ही ऑन ओ चुरू यहां पर इतना ही काम है ब्ट बाद में आपको जो रिकोर्दिंग करने पोड़ेगी वह आपको आपको अपको आपको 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 यहां जो which is showing 20 meter and we'll check whether it is exactly 20 meter or this is wrong so let's go, let's check this range 20 meter to 20 meter, let's leave the phone in the video mode so let's see how the range is and how the sound quality is coming so we'll check the sound quality so we'll check the sound quality so let's check the sound quality let's check the sound quality 20 meter minimum, let's see how the sound quality is coming and if you don't like the channel, please subscribe to this channel so it's a video, let's go to the last stop so there's 20 meter, you can see how the connection is coming and it's pre-pad, testing is going to be tested after being on the side, if there's something disturbance in the sound, we'll check it Anil, go back go back go back तो गैस मिन्मुम् 20 मीटर तो हो गया यह की तक ग्रेन लाइट इसमें बनी होगी है तो 20 मीटर का जो में दावा किया यह इसमें माइट पास हो गया इंखा तो चक करते हैं अगला तो यह थी माइक के अंबॉक्सिंग टेस्टिंग और इसका रिव्यू तो रिव्यू एक भी में आपको देना चाहूंगा इन्होंने इनका माइक थीक है अच्छा है कम रेंज में भी है और रेंज भी इसके अच्छी है 20 मीटर काफी दूर तक सही चल अच्छा है तो बड़ एक चीज है इसमें है कि हर एक मोवाइल के सांथ डिर्क कनेक्ट नहीं हो रहा है तो अजर आपको डिर्क करना है तो आपको एक डाउनलोड करना हो को उसके लिए जो कि मैंने जो एप डाउनलोड किया हुए है एक्टी वीडियो 2023 तो उस एप के अच्छी है तो वीडियो को देखने के लिए तो बहुत बहुत धन्यवाग और यह था इसका उन्बॉक्शिंग रिव्यो और टेस्टिंग साहद यह पास ही हो चुगा अलमॉस पर एक जीज है वह जो डिर्क नहीं कनेक्ट हो रहा है वहीं पर थोड़ा सा वह दिक्कत होती अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्स्राइब करना मत बूलिए ताकि मैं यसी वीडियो और अफिले ला सकूं तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यमाद चैनल को सपोर्ट करने के लिए तो मिलते हैं नेक्स वीडिय आप सभी को दिपावले की बहुत बहुत सब्काम नहीं जीत्वारे व्लॉक्स की तरब से जाहिन जायवारगद